BJP विधायक अपने बयानों को लेकर अक्सर विवादों में रहते हैं। भारतीय जनता पार्टी के इकलौते विधायक T RAJA सिंह ने कहा कि वो Private army बना रहे हैं, जो कि सभी राष्ट्र विरोधी लोगों को देश से बाहर खदेड़ने का काम करेगी। ये ऐलान उन्होंने बुधवार को किया। कहा, मैं युवा राष्ट्रवादियों की Private army तैयार कर रहा हूं, जो कि देश के भीतर उन विरोधी ताकतों से लोहा लेगी जो देश हित में बाधा बन रही है। हैदराबाद में गोश महल सीट से विधायक ने दो अलग अलग वीडियो मैसेज, एक तेलुगु और दूसरा हिंदी में खुल्लम खुल्ला ऐलान किया है। उनकी ये army देश विरोधी तत्वों के खिलाफ न सिर्फ अभियान चलाएगी बल्कि ऐसे लोगों को देश से बाहर भी निकालेगी। साथ ही जरूरत पड़ी ये army ऐसे लोगों को जहन्नुम भी पहुंचाएगी। तेलंगाना विधानसभा के मानसून सत्र से सिंह फिलहाल दूर ही हैं। उन्होंने इस बारे में बताया, मैं बेंगलुरु में दस दिवसीय कैंप चला रहा था, जहां पर इस army के लोगों को ट्रेनिंग दी जा रही थी ताकि वो Hindu राष्ट्र और धर्म की सुरक्षा कर सके। बकौल राजा सिंह, हम Hindu राष्ट्र के निर्माण को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, जिसके लिए हमें एक सेना की ज़रूरत होगी। छः महीने पहले हमने एक कैंप चलाया और योजना बनाई। हमारा मकसद उसके ज़रिए इस army को बनाना था और इसमें युवा हिंदूवादी देशभक्तों से जोड़ना था। फिलहाल इस मामले पर कैंप में बड़े स्तर पर चर्चा जारी है। आपको बता दें कि BJP विधायक ने यह भी खुलासा किया कि कैंप में हिस्सा लेने वालों ने ये शपथ ली है कि वो भारतीय सेना की ही तर्ज पर सैनिक बनेंगे। बकौल T RAJA, जहां भारतीय सेना बाहरी दुश्मनों से लड़ने के लिए है, वहीं आंतरिक दुश्मनों से लड़ने के लिए भी एक army की ज़रूरत है। हम ऐसी ही एक army बनाने जा रहे हैं। Bureau report, national Dastak.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।